पीस लिया है आदा कप दही ले लिया और यहां पे चिकन की उसमें काट के और उसको जो है वो भून रहे हैं और लसन अतरक के इसमें आड कर दिया है और लसन अतरक के साथ चिकन को भूनेंगे यहां पे फित नहीं पैस मैंको तो में 2 शोटे प्यास को अच्छा सा पकाया थोड़ा सा मितला इसको लाल करना स्विख transfer करना है। फिते हम इसमें 2 तमाटे डाले हैं, एक हरिमिर्च अर उसके बाद इसको थोड़ा पकाके और उसके बाद इसको पीस का बेस बना लिए। जीरा और धनिया पिसा हुआ, 1⁄2 तिबल स्पून लाल मेर्ज, 1⁄2 तिबल स्पून कुटिवी मेर्ज, यह सब मसाले इसमें डाल के इसको पकाएंगे एक मिनट मसाले में चिक्न को पका के, इसमें ये थोड़ी सी देही है, हाफ कर तोड़ी यह जो हमने काले में चुछ जीरा पीस के रखा था इसमें से थोड़ा सा आदा लेंगे और इस अधिस मसाले के अंदर आड कर देंगे ताकर यही साथ में भून जाए आप देख सकते हैं कि अच्छे तरीके से भून जया है दही बिल्कुल नजर नहीं आ रही है अच्छे तर यहां पर थोड़ा सा मैं आड कर रही हूं सूखी मेती और थोड़ा सा गरमासा और यह मैं आट कर रही हूं तो प्रीन मैंने वन फोर्थ कप इसके अंदर आड कर दिया है अच्छा तोड़ा सा टेस्ट करने के मासाले में अगर मासाला स्टॉंग है तो थोड़ी सी क्रीम और आट कर लें मैंने वन फोर्थ कफेकर बैट किया है और यह अच्छी से क्रेवे बन गए इसे हलकी आंच के ओपर एक मिनद तक रखेंगे मुझे क्रीम कम लग रही थी तो मैंने यह पूरी ही क्रीम यूज कर अच्छी है 300 ml और यह जो काली मिर्च और जीरे का मसाला था यह थोड़ा सा मैंने उपर भी स्प्रेट कर दिया और इसे में हलकी आंच के रख देती हूं लेके तो मिनट तक कि दो मिनट हो गया है कि का सगी उपर आगे है कि आप चाहिए तो स्टेज पेस पर हल्का सबढ़र भी आग कर सकते हैं इसकी स्मेल बहुत अच्छी आती है अगे ग्रेविया मादी रेडी हो गई है चिकन की के यप लूफ कि अनुप टेती है कि यू उली है